पपीता एक ऐसा फल है जो हर जगह और हर साल मिलता है। पपीता आपकी पाचन क्रिया को एकदम सही रखता है। ये खाने में जितना स्वादिष्ट होता है, उतने ही इसके फायदे भी होते हैं। वैसे तो इसको खाने से कई फायदे होते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आप इसका ज़्यादा लाभ उठाएं तो आप इसे रोजाना सुबह खाली पेट खाएं। इतना ही नहीं, इससे पेट से जुड़े सभी समस्या खत्म हो जाती है। पपीता आपके लीवर को मजबूत रखने में मदद करता है। यदि आप बाहर का कुछ खा रहे हैं, जैसे आपने जंक फूड खाया हो तो उसके बाद आप थोड़ा सा पपीता खा लें। इससे आपके लीवर पर होने वाला असर खत्म हो जाता है और आपका स्वास्थ्य हमेशा अच्छा रहता है। चलिए जानते हैं इसके और भी कई सारे फायदे। पपीते के भीतर कई प्रकार के एंजाइम होते हैं जो पाचन क्रिया को ठीक करके आपकी पाचन शक्ति को बढ़ाने में भी काफी मदद करते हैं और इसमें डाइटरी फाइबर भी मौजूद होते हैं जो आपको एनर्जी देने में मदद करते हैं। पपीता केवल खाने में ही नहीं बल्कि और भी कई कामों के लिए जाना जाता है। कच्चे पपीता की सब्जी बनाई जाती है और इसका सलाद भी बनाया जाता है और इसके पेड़ और बीज की भी कई सारे औषधीय गुण हैं जो हमारे शरीर को रोगों से बचाने में काफी मदद करते हैं। पपीता खाने से हमारे शरीर को विटामिन सी मिलता है जो प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाकर बीमारियों से बचाता है और विटामिन ए आंखों के लिए, स्वास्थ्य के लिए, त्वचा के लिए, म्यूकस मेम्ब्रेन के लिए काफी आवश्यक है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.